हेलो एवरीवन, इस वीडियो से हम शुरुआत करेंगे budget 2024-25 के बारे में और हम बात कर रहे हैं यूनियन गवर्नमेंट के budget के बारे में। और budget का टॉपिक हम सब लोगों को पता है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। स्पेशली बात कर रहा हूँ मैं upsc के और pcs और कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से budget से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, प्रीलिम्स में ही बनते हैं, मेंस में ही बनते हैं। तो उसी पर्सपेक्टिव में हम budget को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। 2024-25 के budget के बारे में क्या-क्या बातें गवर्नमेंट ने बताई है और एग्जाम में उससे कैसे-कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, इन सब की बात हम लोग करेंगे। लेकिन चूंकि budget में कुछ बेसिक्स बातों को जानना बड़ा ज़रूरी होता है, कई सारे आप में से लोग जो ये वीडियो देख रहे होंगे उनको बेसिक्स नहीं पता होगा। और जब मैं उन टर्म्स की बात करूंगा जब, अ, budget 2024-25 में, तो डेफिनेटली वो आपके सर के ऊपर से जाएगा, आप उसको समझ नहीं पाएंगे। इसलिए पहले एक दो वीडियो में मैं कुछ बेसिक चीज़ों की बात करता हूं और तभी जाके आपको budget 2024-25 जो है बेटर तरीके से समझ में आएगा। तो हम पहले शुरुआत करते हैं budget के बेसिक से और फिर बाद में बात करेंगे budget 2024-25 में जो भी बातें कही गई हैं उनके बारे में। ठीक है, चलिए। तो Union Budget होता क्या है? सो, पहले हमें अगर बेसिक्स की बात मैं करूं तो हमें तीन चार चीज़ों को जानना जरूरी होता है। पहला, इंट्रोडक्शन टू budget, यानी budget होता क्या है, budget बनाता कौन है, इसमें किन किन चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, ये सब बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे historical background of budget in India, यानी इंडिया में budget की शुरुआत कैसे हुई, कब हुई, किसने किया, इसके बारे में बात करेंगे। फिर बात करेंगे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन ऑफ budget, यानी हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में budget के बारे में क्या-क्या बातें की गई है। फिर हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं, जो budget से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेटेड हैं, उनके बारे में बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे रोल ऑफ budget के बारे में, यानी budget का रोल क्या होता है, खासकर हम बात कर रहे हैं इंडिया में budget का क्या भूमिका है, क्या उसका रोल है। <clears throat> उसके बाद बात करेंगे हम कंपोनेंट ऑफ budget, यानी budget के कई सारे पार्ट्स होते हैं और उन पार्टों को हमें बड़ा डिटेल से पढ़ना होता है और वहां से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, ट्रेडिशनल पार्ट से भी, बेसिक से भी, और जो भी, आ, उसके, आ, आ, क्या कहते हैं कंसेप्चुअल पार्ट है, वहां से भी क्वेश्चंस बनते हैं, करंट पार्ट से भी क्वेश्चन बनते हैं, है ना। तो मैंने जो ये सीरीज शुरू किया है इसमें हम लोग छोटे-छोटे वीडियोस देंगे। बड़े-बड़े वीडियो मेरा मानना है कि ऑनलाइन क्लासेस में या जो रिकॉर्डिंग वाली चीज़ें होती हैं उसमें बहुत लोग बहुत लंबा देख नहीं पाते, और आप लोग का भी ऐसे मूवी वगैरह बहुत लंबा देख लेते हैं, लेकिन जब पढ़ने की बात आती है तो हम लोग बड़ा कम देख पाते हैं। इसलिए छोटे-छोटे वीडियोज़ में हम उनको देंगे, पाँच छः वीडियो जो भी बन पाएगा हमारा budget 2024-25 और बेसिक्स का, ये आपके इस सीरीज़ में मिलेगा।
बिना किसी शुल्क के, टोटली फ्री है ये, ये ऐसे ही दिया जा रहा है अपने और जो बाकी स्टूडेंट जो अवेयर हैं और जिनको इसके एग्ज़ाम में जिनका लग रहा है कि इससे हमें बहुत सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं उनके लिए, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट की। सबसे पहले इसमें बात करेंगे आखिर budget होता क्या है। तो ये budget वो नहीं है जो आप किसी दुकान पे जाते हैं तो दुकानदार पूछता है, शॉपकीपर पूछता है कि सर आपका budget क्या है और मैम आपका budget क्या है। वो budget कुछ और होता है। ये budget है यूनियन गवर्नमेंट का budget. हमेशा ध्यान रखना कि स्टेट गवर्नमेंट भी अपना budget बनाती है, लेकिन हम स्टेट गवर्नमेंट के budget की बात यहाँ नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यूनियन गवर्नमेंट के budget की। सो आखिर budget होता क्या है, कोई पूछे आपसे, तो budget एक फिनेंशियल स्टेटमेंट है, एक वित्तीय पत्र है जो आने वाले फिनेंशियल ईयर के बारे में बताता है कि हमें किन-किन सोर्सेज से कितना कितना पैसा आएगा और किन-किन सोर्सेज में कितना कितना पैसा गवर्नमेंट खर्चा करेगी। यानी गवर्नमेंट budget के माध्यम से देश के लोगों को बताती है कि हम इन इन सोर्सेज से इतना इतना पैसा आने वाले फिनेंशियल ईयर में आएगा और इतना इतना पैसा हम लोग इन इन मदों में, इन इन आइटम्स में, इन इन sectors में हम इतना इतना पैसा खर्च करेंगे। हमेशा ध्यान रखिए कि budget एक्सपेक्टेड होता है, एस्टिमेटेड होता है, यानी budget ये नहीं कि एक्चुअल अमाउंट होता है, क्योंकि budget प्रेजेंट कब होता है, फर्स्ट फरवरी को। अभी 2017 से पहले budget आता था लास्ट वर्किंग डे ऑफ फरवरी को, बट अब जो है budget आता है फर्स्ट वर्किंग डे ऑफ फरवरी को। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को थोड़ा टाइम मिल जाता है, क्योंकि budget इंप्लीमेंट कब होता है तो फर्स्ट अप्रैल को इंप्लीमेंट होता है, और पहले 28 फरवरी को, 27 फरवरी को, समटाइम 29 फरवरी को भी आता था budget. तो सिर्फ मार्च का महीना मिलता था उसके लिए प्रिपरेशन करने के लिए। इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, 2017 से budget को पहले ही अनाउंस कर दिया, एक महीने पहले, ताकि गवर्नमेंट को कुछ टाइम मिल जाए budget के लिए प्रिपरेशन करने के लिए। उसको, क्योंकि हर डिपार्टमेंट को, मिनिस्ट्री को फंड एलोकेट करने होते हैं। budget तो अनाउंसमेंट है ना कि हम इन सोर्सेज में इतना पैसा खर्चा करेंगे, उसके लिए स्ट्रेटजी बनानी होती है, तो उसमें टाइम लगते हैं, कई सारे प्रोग्राम्स होते हैं, कई सारे स्कीम्स होते हैं, उन सब में टाइम लगता है। तो सिर्फ अनाउंसमेंट तो इंपॉर्टेंट नहीं है, उसका एग्जीक्यूशन, उसका इंप्लीमेंटेशन इंपॉर्टेंट है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि हम एक महीने पहले ही बनाएंगे budget. अब फर्स्ट फरवरी को budget आ गया उसके बाद फर्स्ट अप्रैल को इम्प्लीमेंट होगा, तो दो महीने का समय गवर्नमेंट को मिल जाता है और उसमें गवर्नमेंट अपनी सारी स्ट्रेटजी बना लेती है budget से रिलेटेड। सो कोई पूछे budget क्या है और कब बनाया जाता है, तो आप उसको बता देंगे कि गवर्नमेंट के इनकम एक्सपेंडिचर का एक डॉक्यूमेंट है, एक स्टेटमेंट है, यानी आय और व्यय का एक ब्यौरा है जिसके थ्रू गवर्नमेंट बताती है कि हमें आने वाले फिनेंशियल ईयर में इतना इतना पैसा आने वाला है, इन इन सोर्सेज से आने वाला है और इतना इतना पैसा इन इन सोर्सेज में जाने वाला है हमेशा। लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखेंगे आप लोग कि budget होता तो है फिनेंशियल ईयर अगले साल के लिए। जैसे अभी जो आया budget फर्स्ट फेब को आया budget 2024 में, ये budget इंप्लीमेंट कब होगा? ये budget इंप्लीमेंट होगा फर्स्ट अप्रैल 2024 को और कब तक रहेगा? 31 मार्च 2025 तक रहेगा। और इसका एस्टिमेटेड अमाउंट होता है, ये अमाउंट बाद में चेंज भी हो सकते हैं, इंक्रीज भी हो सकते हैं, डिक्रीज भी होते हैं, क्योंकि पूरा budget जो है एक एस्टिमेट्स है, एक अनुमान है, एग्जैक्ट फिगर नहीं है। गवर्नमेंट जो भी कहती है कि इतना इनकम आएगा, इतना खर्चा होगा, वो कोई फिक्स तो होता नहीं है, वो तो अप डाउन हो सकते हैं, इसलिए एस्टिमेटेड होता है। इसीलिए budget में ऐसे तो budget अगले फिनेंशियल ईयर के लिए होता है, लेकिन दो ईयर के लिए भी कुछ इंफॉर्मेशन budget में गिवन होता है। दो कौन से ईयर? एक होता है करंट फिनेंशियल ईयर और एक होता है प्रीवियस ईयर, जिसके बारे में budget में बातें की जाती है। यानी ये जो डेट को आया budget, इसका जो हमारा नेक्स्ट फिनेंशियल ईयर हुआ वो हुआ 2024 टू 25, यानी budget आया इस साल के लिए और प्रीवियस हुआ 2022 टू 23 और करंट हुआ हमारा 2023 टू 24। यानी budget जो आया जिस डेट को, उसके नेक्स्ट फिनेंशियल ईयर जो हुआ, आगामी वित्तीय वर्ष जो हुआ वो ये हुआ, और जो करंट जो चल रहा है फिनेंशियल ईयर वो 2022, 23, 24 हुआ, और जो ईयर बीत गया है वो हुआ 2022, 23। तो budget होता इस साल के लिए है, लेकिन इसके बारे में भी कुछ रिवाइज एस्टिमेट्स जो है वो गवर्नमेंट देती है इसमें रिवाइज्ड, क्योंकि ये फिनेंशियल ईयर अभी ख़त्म नहीं हुआ है और इस साल का budget फर्स्ट फरवरी 2023 को बना था और ईयर एंड होगा 31 मार्च 2024 को, लेकिन बीच में ही आ जाता है budget, इसलिए इस साल जो हमने एक्सपेक्टेड किया था फर्स्ट फेब 2023 को, उसके बारे में अब हम रिवाइज कर देते हैं। हो सकता है हमारा इनकम बढ़ जाए, कम हो जाए, हो सकता है एक्सपेंडिचर हमारा बढ़ जाए या कम हो जाए, इसलिए इस साल का रिवाइज होता है। और ये financial year 31 मार्च 2023 को द एंड हो गया है।
इसलिए अब उसका एक्चुअल फिगर जो है वो गवर्नमेंट budget के माध्यम से लोगों को बताती है। यानी budget होता एक साल के लिए है, नेक्स्ट साल के लिए है, लेकिन उसमें दो और साल के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन गिवन होते हैं। हमेशा ध्यान रखिए, ये budget जो गवर्नमेंट का आया है उसमें डॉक्यूमेंट है ये, और इस डॉक्यूमेंट में बातें बताई गई है। 2024-25 budget estimates, 2023-24 budget estimates, जब budget बना था 2023 के फर्स्ट फेब को, उस समय ये बातें एस्टिमेट्स हुआ था, लेकिन अभी वो ईयर एंड नहीं हुआ और नेक्स्ट ईयर का budget आ गया तो उसमें गवर्नमेंट रिवाइज कर देती है, ये रिवाइज एस्टिमेट्स है। समटाइम इंक्रीज होता है, समटाइम डिक्रीज भी होता है, जितने फिगर दिए गए हैं। ये फिगर क्या है, जो गवर्नमेंट को कहाँ कहाँ से कितना कितना पैसा आएगा और कहाँ कहाँ कितना पैसा जाएगा, है ना। उसके बाद ये जो 2022-23 है, ये ईयर द एंड हो गया है, तो इस ईयर का गवर्नमेंट ने प्रेजेंट कर दिया एक्चुअल्स कि हमें उस साल में इतना एक्चुअल्स आएगा। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि अगला जो बनेगा budget फर्स्ट फेब 2025 को, उस साल में ये ईयर खत्म हो जाएगा और 2023-24 का एक्चुअल्स आ जाएगा और 2024-25 का रिवाइज आ जाएगा, ठीक है। और जब फर्स्ट फरवरी 2026 को बनेगा budget, उस budget में 2024-25 का एक्चुअल्स आएगा, यानी आने वाले फिनेंशियल ईयर में एक्चुअल कितना रेवेन्यू आया, कितना एक्सपेंडिचर हुआ, इसका एग्जैक्ट फिगर पता चलेगा हम लोग को फर्स्ट फेब 2026 को, क्योंकि पूरा का पूरा सिर्फ एस्टिमेट्स है जो अगले साल रिवाइज होगा और उसके अगले साल ये क्या होगा, एक्चुअल्स आएगा, है ना। यानी budget होता तो है नेक्स्ट फिनेंशियल ईयर के लिए, लेकिन इसमें दो और ईयर्स के बारे में बातें एक्सप्लेन की गई होती है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर budget बनाता कौन है। तो ये देश में कई मिनिस्ट्री हैं, उसी मिनिस्ट्री में एक मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस, है ना, वित्त मंत्रालय। उस मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस में कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं और उसी में एक डिपार्टमेंट है जो ये बनाता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस में अगर मैं बात करूँ डिपार्टमेंट्स की, मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस में अगर बात करूँ डिपार्टमेंट्स की, तो एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ फिनेंशियल सर्विसेज, एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, एक डिपार्टमेंट है D I P A M, दीपम, इसे कहते हैं department of investment and public asset management, और एक डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंटरप्राइजेस, जो भी गवर्नमेंट की कंपनियां हैं उनके बारे में डिपार्टमेंट देखता है। ये डिपार्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट का देखता है, जो गवर्नमेंट डिसइन्वेस्टमेंट करती है, विनिवेश करती है, उसके बारे में जो भी एक्शन है वो दीपम लेता है, है ना। अब जो डीईए है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, इसके अंदर एक डिवीजन होता है budget डिवीजन।
यही budget डिवीजन जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर का है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर, वही budget को बनाता है। इसे आर्थिक मामलों का विभाग कहते हैं, यानी डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर कहते हैं, है ना। तो कोई पूछे कि budget क्या होता है और कौन बनाता है, उसको ब्रीफ में समझा दीजिए। अब बात होती है कि budget में दो चीजें होती हैं, एक रेवेन्यू और एक कैपिटल, है ना। तो budget जब हम कंपोनेंट में पढ़ेंगे तो budget के दो कंपोनेंट हो गए, एक रेवेन्यू budget, एक कैपिटल budget. वो सब क्या होंगे, उनमें कौन-कौन से टर्म है, कौन ज़्यादा कंट्री के लिए इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा रेवेन्यू इंपॉर्टेंट है या ज़्यादा कैपिटल इंपॉर्टेंट है। वैसे इंपॉर्टेंट तो दोनों है, दोनों पार्ट हैं, लेकिन जब एक्सपेंडिचर की बात होगी तो कैपिटल एक्सपेंडिचर लगातार बढ़ रहा है, गवर्नमेंट बढ़ा रही है, वो क्यों इंपॉर्टेंट है, उस पर क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, इन सब की बात वहाँ करेंगे। ये आपने तीन चार चीज़ें यहाँ जाना कि आप budget जो है होता क्या है। अब हम बात करेंगे कि budget में दो पार्ट होते हैं, जो गवर्नमेंट बनाती है budget उसके दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है पार्ट ए और दूसरा पार्ट होता है पार्ट बी। पार्ट ए जो है, इस पार्ट में जो गवर्नमेंट के जितने स्कीम्स हैं, जितने प्रोग्राम्स हैं, जितने पॉलिसी हैं, उन सब के बारे में गवर्नमेंट एक्सप्लेन करती है। और पार्ट बी जो है, उस पार्ट में गवर्नमेंट अपने टैक्सेशन प्रपोजल्स वगैरह कि कहाँ कहाँ से कितना टैक्स आएगा, कितना रिवाइज करना होगा, चाहे वो डायरेक्ट टैक्सेस हो, चाहे इनडायरेक्ट टैक्सेस हो, इनकम टैक्स हो, जीएसटी हो, इन सब के बारे में पार्ट बी इंक्लूड किया जाता है, पार्ट बी में किया जाता है। पार्ट ए जो हो गया वो क्या हो गया, गवर्नमेंट के स्कीम्स, प्रोग्राम और पॉलिसी हो गया, और पार्ट बी जो है ये हो गया टैक्सेशन के बारे में। ध्यान रखने वाली बात यह है कि budget के साथ साथ गवर्नमेंट जो है कई और सारे डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करती है। अच्छा, ध्यान रखिएगा, budget कहाँ प्रेजेंट होता है, तो पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट में कहाँ, तो लोकसभा में। लोकसभा में क्यों, तो लोकसभा में इसलिए कि जितने मनी बिल हैं वो लोकसभा में प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि लोकसभा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, इसलिए लोकसभा में प्रेजेंट होते हैं। और जो budget होता है वो क्या होता है, एक फिनेंशियल बिल होता है, एक मनी बिल होता है, इसीलिए उसको हम प्रेजेंट करते हैं लोकसभा में, है ना। और budget के साथ साथ ये तीन चार डॉक्यूमेंट जो हैं गवर्नमेंट प्रेजेंट करती है। एक होता है फाइनेंस बिल, जिसके बारे में आर्टिकल वन वन टेन लिखा है, और एक होता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आर्टिकल 112 है, और यही बेसिकली budget है। एक होता है demand for grants under article 113, और एक होता है एफ आर बी में बनाया गया था 2003 में। ये मैंने क्लास में डिस्कस किया है, लेकिन फिर अलग से इसके बारे में बात मैं करूंगा।
जब मैं आ, कुछ लोगों की रिक्वायरमेंट है कि एफ आर बी एम को समझाया जाए तो एफ आर बी एम अलग से वीडियो बनाकर मैं दूंगा। लेकिन एफ आर बी एम 2003 में बनाया गया था। उसका पर्पस क्या था? पर्पस था देश में फिनेंशियल या फिस्कल डिसिप्लिन को लाना, यानी गवर्नमेंट के जो भी डेफिसिट थे, रेवेन्यू डेफिसिट राजस्व घाटा कहते हैं और फिस्कल डेफिसिट राजकोषीय घाटा कहते हैं, उनको कम करने के लिए, उनको एक लिमिट में लाने के लिए गवर्नमेंट ने बनाया था 2003 में, जो कि 2004 से इम्प्लीमेंट हुआ था। लेकिन इसमें बार बार 12 में, 15 में और फिर 16 में अमेंडमेंट हुए हैं। एफ आर बी एम के टारगेट सेट किए गए थे कि हमें ये टारगेट अचीव करना है, लेकिन अभी तक एफ आर बी एम के टारगेट अचीव नहीं हुए हैं, ऑल्दो ये कई बार रिवाइज कर दिया गया है, है ना। तो इस तरीके से इसमें क्या-क्या है ये आपको बता दिया जाएगा, एफ आर बी एम एक अलग से वीडियो दे दिया जाएगा सो कि आप समझ जाएंगे। तो budget के डॉक्यूमेंट के साथ हम ये तीन चार डॉक्यूमेंट जो है प्रेजेंट करते हैं। ये आप इसका पीडीएफ आप ले लेंगे, जिनको नीड होगी, या तो स्क्रीनशॉट ले लें या इसका पीडीएफ जो लोग ले लेंगे। अगर कुछ लोगों के हिंदी के पीडीएफ की आवश्यकता होगी तो कांटेक्ट करेंगे, उनको हिंदी पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा फ्यूचर में। अभी हम इंग्लिश में दे रहे हैं, हिंदी मीडियम में भी आपको, और मैं बोल रहा हूँ तो लिख ही सकते हैं आप, चाहें तो पॉज करके वीडियो को आप लिख सकते हैं उसको। तो इस तरीके से आपका एक पूरा नोट्स बन जाएगा, और फिर भी अगर आपको रिक्वायरमेंट होती है तो मैं उसके लिए प्रोवाइड आपको कर दूंगा, है ना। <clears throat> तो इस तरीके से हमने इस पार्ट में कुछ बेसिक्स बातें की कि आखिर budget होता क्या है और बनाता कौन है और उसमें क्या-क्या चीज़ इंक्लूड किया जाता है। अगले वीडियो में हम बेसिक्स का ही कुछ और बातें करेंगे, है ना, जिससे कि आपको आसानी से दस दस पंद्रह मिनट के वीडियो में आप देखेंगे तो एक घंटे में, दो घंटे में ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो अगले वीडियो में बेसिक्स का सेकंड पार्ट करेंगे और उसमें और बातें करेंगे, इसका क्या-क्या बैकग्राउंड है, क्या-क्या है, और फिर एक वीडियो में हम बात करेंगे कंपोनेंट की, यानी बेसिक्स पे हम तीन वीडियो आपको देंगे, ठीक है। Okay, thank you, thank you for watching, thank you.